हेलो दोस्तों, आज मैं लाई हूँ आपके लिए बहुत ही स्पेशल मिठाई की रेसिपी जिसका नाम है mewa pak. mewa pak का जन्माष्टमी पे बहुत मंदिरों में भोग लगता है, घर पे भी आप इसे आसानी से बना सकते हैं। ऐसा नहीं है कि ये जन्माष्टमी के लिए ही बनती है, आप किसी भी त्यौहार पे इसे बनाइए और बहुत ही टेस्टी बनती है ये। mewa pak को बनाने का तरीका बाकी मिठाइयों की recipes से बहुत अलग है, तो इस रेसिपी को पूरा फॉलो कीजिएगा। मैंने mewa pak की रेसिपी बनाने के लिए जो भी INGREDIENTS चाहिए, उनकी जो जो मेजरमेंट्स हैं और माइन्यूट डिटेल्स हैं वो पूरी इसमें डिस्कस की है, तो पूरी एंड तक देखिएगा वीडियो। चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले एक कढ़ाई ले लेंगे और इसमें डालेंगे घी। घी मैं थोड़ा-थोड़ा डालती जाऊंगी INGREDIENTS के हिसाब से। अब सबसे पहले मुझे तलना है आलमंड्स यानी कि बादाम को, तो उसके लिए थोड़ा सा घी चाहिए। मैंने यहाँ पे बादाम लिए हैं कम से कम 24-25 पीस। इसको मीडियम से लो फ्लेम पर अच्छे से रोस्ट करना है जब तक कि आवाज़ नहीं आ जाती चटक की और हल्के से ये गोल्डन ब्राउन कलर के नहीं हो जाते। फ्लेम को मीडियम टू लो रखना है। आप देख सकते हैं हल्का सा ये कलर चेंज हो रहा है और आवाज़ भी आ रही होगी आपको चटक की इस टाइम पे। तो फ्लेम ऑफ करके बादाम को हम एक प्लेट में निकाल लेंगे। टोटल क्वांटिटी घी की मैं यहाँ पे लूँगी 150 ग्राम। तो इस वीडियो में मैं बताती रहूँगी कि किस इंग्रेडिएंट को फ्राई करने के लिए कितना घी ऐड करना है। अभी उसी घी के अंदर जो हमने पहले लिया था बादाम को फ्राई करने के लिए, उसी के अंदर हम डाल देंगे यहाँ पे मखाने। मखाने मैंने यहाँ पे लिए हैं 1 cup यानी कि 20 ग्राम। जो मखाने थे उसको मैंने मिक्सी में ग्राइंड कर लिया है ताकि वो ऐसे दरदरे हो जाएं। इसको भी फ्राई करना है हल्का कलर चेंज होने तक। आप जब इसे रोस्ट करेंगे तो आप फील कर पाएंगे कि ये हल्के जो है क्रिस्पी हो जाएंगे। आप चाहें तो बिना पीसे भी इसे रोस्ट कर सकते हैं, बाद में इसे पीस सकते हैं। दोस्तों अगर आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें, साथ ही बेल बटन प्रेस कर दें ताकि लेटेस्ट अपडेट्स एंड नोटिफिकेशन ऐसी वीडियोस की आपके पास पहुंचती रहे। मैं 1 चम्मच के करीब और घी इसमें ऐड कर रही हूँ ताकि ये अच्छे से रोस्ट हो जाए। ये बहुत बढ़िया से रोस्ट हो चुके हैं, क्रिस्पी हो चुके हैं और हल्का कलर चेंज हो चुका है। तब इसे भी हम प्लेट में निकाल लेंगे। mewa pak को बनाने के लिए जो भी INGREDIENTS यूज़ किए जाते हैं वो सारे के सारे ही हेल्दी हैं। जो तीसरा इंग्रेडिएंट है वो भी बहुत ज़बरदस्त है, वो है gond। gond को हमें एक मिक्सी जार में डाल के थोड़ा दरदरा पीस लेना है। आप चाहें तो इसे रोस्ट करने के बाद भी पीस सकते हैं। जिनकी भी कमर में दर्द रहता है उनके लिए gond बहुत ही फ़ायदा करती है, तो ज़रूर इसे शामिल करें mewa pak में। अब उसी कढ़ाई में 3 से 4 टेबलस्पून घी डालेंगे। gond को रोस्ट करने के लिए ना सबसे ज़्यादा घी चाहिए होता है। अब ना 3 से 4 बैचेस में आप इसे डालेंगे थोड़ा-थोड़ा करके। फ्लेम को बिल्कुल लो ही रखना है।
जितना लो रखेंगे उतना ही अच्छे से रोस्ट होगा। जब ये चटकनी बंद हो जाए तो मतलब ये रोस्ट हो चुकी है, तो इसे निकाल लेंगे। ऐसे ही नेक्स्ट बैच में सेम प्रोसीजर करना है। अगर आप इसे हाई फ्लेम पर रोस्ट करेंगे या घी तेज़ होगा तो ये अंदर से सिक नहीं पाएगी, कच्ची रह जाएगी। बाकी गोंद को भी मैंने बैचेस में रोस्ट कर लिया अच्छे से। अब क्या करेंगे, अब मिक्सी जार में जो बादाम थोड़े ठंडे हो चुके हैं, हमने रोस्ट करके रखे थे, उसे दरदरा पीस लेंगे। अब फ्लेम को लो ही रखना है और इसमें ऐड करेंगे मगज के बीज आधा कप, यानी कि खरबूजे के गिरी। ये आपको किसी भी प्रोविज़न स्टोर पे आसानी से मिल जाएंगे। आप इसको कंटिन्यूसली स्टर करते रहिएगा। आप थोड़ी देर में देखेंगे ये जो है चटकने लगेंगे। थोड़ा सा मैंने यहाँ पे घी और ऐड किया है, एक टीस्पून के करीब। जब आप इसे रोस्ट कर रहे होंगे ना, आपको चटक की आवाज़ भी आने लगेगी। तो आप इसी टाइम इसमें ऐड कर दीजिएगा एक कप ग्रेटेड coconut giri. बारीक कस से कसिएगा। सूखा गोला आता ही किसी भी प्रोविज़न स्टोर पे आपको आसानी से मिल जाएगा। coconut giri इसमें ऐड करके कंटिन्यूसली स्टर करते रहिएगा। फ्लेम को लो ही रखिएगा। कोई भी INGREDIENTS हो वो रोस्ट कर रहे हो तो ध्यान रखिए फ्लेम को लो ही रखना है, उतना ही अच्छा टेस्ट आएगा mewa pak में। देखिए जो भी घी एक्स्ट्रा लग रहा था अब सारा एब्जॉर्ब हो चुका है, तो इसमें घी अच्छा खासा डलता है। हल्का कलर चेंज हो जाएगा और खुशबू आने लग जाएगी तो फ्लेम को ऑफ कर देंगे। अब हमें बनानी है चाशनी, तो एक पैन लेंगे और उसमें ऐड करेंगे दो कप शुगर, यानी कि 400 ग्राम। जिस कप से आपने बाकी सारे INGREDIENTS की मेजरमेंट ली है उसी कप से आप शुगर की भी लेंगे। साथ ही साथ डाल देंगे एक कप पानी। अब इसे तीन से चार मिनट हाई फ्लेम पर पकाएंगे जब तक कि ये एक तरह की चाशनी नहीं बन जाती। चीनी पूरी घुल चुकी है, इसे स्टर करते रहिएगा कंटिन्यूसली। इस टाइम पे हम ऐड कर देंगे इसमें इलायची। दो इलायची ली है, उसको पाउडर बना के मैंने इसमें ऐड किया है। तीन से चार मिनट हो गए हैं इसको पकते हुए, ये बिल्कुल रेडी है, आप देख सकते हैं। जो चाशनी है परफेक्टली बनी है या नहीं, इसको चेक करने का तरीका सबसे अच्छा ये है, थोड़ी सी क्वांटिटी एक स्पून में लीजिए और इसे थोड़ी सी हाइट से ड्रॉप कीजिए। जो लास्ट ड्रॉप आएगा वो थोड़ा लंबा आना चाहिए। अब फ्लेम ऑन करेंगे और बाकी सारे INGREDIENTS भी जो खरबूजे की गिरी के साथ है वो मिक्स कर लेंगे। और इसी टाइम पे हमने जो चाशनी रेडी की है वो भी इसमें ऐड कर देंगे। अब दो से तीन मिनट के लिए इसे कंटिन्यूसली स्टर करते हुए पकाएंगे अच्छे से। अगर आप सारे INGREDIENTS को मिक्स करते हुए फ्लेम ऑफ कर देंगे तो ये बर्फ़ी नहीं जम पाएगी, आप ऐसे ही इसे खा सकते हैं। तो दो तीन मिनट के लिए इसे हमें अच्छे से पकाना है। फ्लेम बिल्कुल लो ही रखें और जैसे ही ये पकने लगेगा तो आप देखेंगे ये पैन छोड़ने लगेगा। अब ये एकदम परफेक्ट है, दो तीन मिनट से ज़्यादा ना पकाएं।
आप देखेंगे चाशनी और INGREDIENTS हैं अलग-अलग नहीं नज़र आ रहे, एक साथ मिक्स हो चुके हैं अच्छे से। अब फ्लेम को ऑफ कर देंगे। अब एक प्लेट या परात जिसमें भी आपने इसे जमाना है उसमें घी का हाथ लेके पूरा अच्छे से इसे ग्रीस कर देंगे ताकि जब हम इसे निकालें तो हमें निकालने में दिक्कत ना आए। अब जो सारा मिक्सचर था जो हमने रेडी करके रखा था वो सारा इसमें ऐड कर देंगे। सारा मिक्सचर ऐड करने के बाद इसे अच्छे से स्पैचुला से दबा लेंगे। mewa pak की ये जो मीठी मीठी रेसिपी है ये आप किसी भी ओकेजन पे बना सकते हैं, जन्माष्टमी हो या फिर कभी भी मीठा खाने का मन हो तो इस रेसिपी को ट्राई करें और मेरे साथ शेयर करें अपने सजेशंस एंड कमेंट्स कि कैसी लगी आप सबको ये रेसिपी। मैं मिलूंगी ऐसी ही और बढ़िया बढ़िया recipes के साथ। तब तक के लिए good bye, take care, don't forget to like, share and subscribe.